आँसू बहाएँगे पर आँसू में मत पड़ना, भारत के संविधान को बचाने के लिए 24 को मजबूत करना होगा। यह बात किसी और का नहीं बल्कि तेजस्वी यादव का है। जब तेजस्वी यादव आज लोगों के दिलों में वास कर रहे थे, बिहार में संपूर्ण शराबबंदी कानून का बने मजाक के ऊपर आज बड़ी बात करेंगे, जानने का प्रयास करेंगे कि किस तरीके से सोशल मीडिया पर अब नकल लगाने की बात बिहार पुलिस ने कहा है। बिहार पुलिस का क्या है दिशा निर्देश, और जानने का कोशिश करेंगे कि आज एक बार फिर से यह चीजों को बदलने में क्या कुछ कहते नजर आए इस वक्त ललन कुमार सिंह। कहा एक दिन विकास ना करें तो हमें नींद नहीं आती है। साथ ही साथ बात करेंगे आज की बड़ी खबर के अंदर कि गिरिराज सिंह ने क्या कहा नीतीश कुमार के ऊपर। नीतीश कुमार को लेकर के गिरिराज सिंह ने कहा पीएम बनना तो सीएम भी चाहते हैं, ऐसे में पीएम कैंडिडेट के तौर पर अपने आप को नॉमिनेट करना क्यों नहीं चाहते। तो आप बात करेंगे जीतन राम मांझी क्या सचमुच नाराज है, जीतन राम मांझी की नाराजगी को लेकर क्या है नई और बड़ी जानकारी। शुरुआत बड़ी खबर। सबसे पहले खबर की शुरुआत करते हैं और खबर की शुरुआत इस वक्त जो है वो करेंगे तेजस्वी यादव से। बिहार के डिप्टी सीएम ने कहा कि आँसू बहाने वाले लोगों से सतर्क रहे, आँसू बहा करके ठगने का कोशिश तो किया जाएगा, ऐसे में अगर ठग के दृष्टिकोण से देखा जाए तो ये लोग आपको ठगने के लिए आए हैं, लेकिन आप इनसे बच करके रहें। देश के अंदर लोकतंत्र को बनाए रखने में 24 की राजनीतिक महत्वपूर्ण है। 24 की राजनीति को देखते हुए आप सभी को इस बात पर भरोसा रखना चाहिए कि हम सभी मिलजुल करके एक ऐसी सरकार का निर्माण करेंगे, एक एक ऐसी सरकार की कोशिश करेंगे जिस सरकार के द्वारा भारत के संविधान को बचाने में महत्वपूर्ण कोशिश किया जाए। ऐसे में देश के लोगों के लिए एक बार फिर से तेजस्वी यादव ने अपनी बातों को रखते हुए साफ कर दिया कि देश के लोगों के साथ कदम से कदम मिलाकर तैयार है, लेकिन बिहार के लोगों को 24 में तैयार रहना होगा। बिहार के लोगों को 24 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए वोट ना करके सीएम नीतीश कुमार और डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव के लिए करना होगा। तेजस्वी यादव ने जो कुछ भी कहा वो बिहार की जनता के दिलों में वास करने लगा है और दिलों में जाकर के जगह बनाने लगा है। आपकी क्या मांग है? बड़ी खबर तो यह है कि आज एक बार फिर से प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के उठते सवाल जवाब के बीच में चिराग पासवान के नाम की चर्चा हो रही है। दरअसल आज तेजस्वी यादव ने जो कुछ भी कहा वो चिराग पासवान को लेकर के भी था, क्योंकि बिहार के युवा नेता और युवा चेहरा के साथ चिराग पासवान भी सामने निकल करके आ रहे हैं। जहां चिराग पासवान महागठबंधन को सपोर्ट ना करके, यूपीए को सपोर्ट ना करके वह पूरी तरीकों से जो है वो आ, कहीं ना कहीं ये कोशिश कर रहे हैं कि वो बीजेपी को मजबूत करें और बीजेपी को शक्तिशाली करें। इसलिए बीजेपी को शक्ति, शक्तिशाली करने के लिए एनडीए के अंदर जाने को तैयार है। उनकी कोशिश चाचा को साफ कर भतीजों को मजबूत करना है। लेकिन दोस्तों आज जो कुछ भी आपने देखा वह बताने के लिए काफी है कि केंद्रीय राजनीतिक में चिराग के नाम की चर्चा और तेजस्वी यादव ने साफ तौर पर जो कुछ भी बोला वह स्पष्ट है कि बिहार के युवा चेहराओं की राज आने वाले वक्त में होने वाली है। बिहार के युवा चेहरा ही बिहार को चलाने का काम करेंगे, बिहार को आगे बढ़ाने का काम करेंगे, अन्यथा कोई अन्य चेहरा इसके बीच में नहीं आ सकता। बढ़ते बड़ी खबर की ओर।
बड़ी खबर यह है कि आज एक बार फिर से संपूर्ण शराबबंदी कानून कहीं ना कहीं एक बार फिर जो है आ, कोशिश किया जा रहा है कि संपूर्ण शराबबंदी कानून पर कोई सवाल ना उठे। दरअसल दोस्तों, संपूर्ण शराबबंदी कानून एक ऐसा कानून है जिस कानून के तहत आज प्रधानमंत्री के सपने को देख नीतीश कुमार भी साकार करने की कोशिश करते हैं। नीतीश कुमार ने बिहार के लोगों को यह बता दिया कि बिहार भले ही आर्थिक रूप से कमजोर हो, बिहार के अंदर भले ही उद्योग ना हो, लेकिन बिहार जो कर सकता है वह देश के बड़े बड़े राज्य नहीं कर सकते। जब देश में लॉकडाउन था, जब देश के तमाम अन्य राज्यों की अर्थव्यवस्था चौपट हो रही थी, तो अर्थव्यवस्था को बनाने के लिए शराब की दुकानों को ठेका को पहले खोला गया, फिर आगे के कारोबार को खोला गया था। लेकिन आज इस बात को लेकर के तारीफ होती है कि भैया आज चाहे जितना कुछ हो, जितना कुछ शक्तिशाली कहा जाए, पर बिहार से शक्तिशाली तो कोई नहीं है, क्योंकि बिहार ने जो कुछ भी किया है वो आपने देखा है, आपने समझा है। विकास के नाम पर हमेशा बिहार आगे रहा। बड़ी खबर यह है कि आज एक बार फिर से देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी को लेकर के चर्चा हो रही है। देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी देश का विकास कैसे करेंगे, देश को आगे कैसे बढ़ाएँगे और देश को आगे बढ़ाने के साथ ही देश के लोगों का दिल कैसे जीतेंगे, वह सबसे कोशिशों के साथ एक बेहतर प्रयास तो कर ही रहे हैं, एक बेहतर प्रयास के साथ और वह लगातार कोशिश कर रहे हैं कि देश के लोगों का दिल जीता जा सके। दरअसल आज की मिली एक रिपोर्ट के अनुसार जो है देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने चौबीस के लिए राजनीतिक दलों को मजबूत किया है। ऐसे में दोस्तों 24 के लिए मजबूती के साथ काम करना और 24 के लिए अपने आप को मजबूत करना ये प्रधानमंत्री की भी चेष्टा है, आ, क्योंकि 24 के लिए जब तक मजबूत खुद को नहीं किया जाएगा तब तक चीज़ों को बदला नहीं जा सकता, चीज़ों को स्पष्ट नहीं किया जा सकता। इसलिए प्रधानमंत्री की सपना है कि वो किसी भी तरीके से चौबीस की राजनीति को मजबूत करे, चौबीस में आने वाले वक्त में चौबीस को इतना खास बनाया जाए कि लोग इसके फैन हो जाएं। खैर, आप इसके बारे में जो कुछ भी सोचते हैं हमें अपनी राय कमेंट लिखिए। बड़ी खबर तो यह है कि आज एक बार फिर से तमाम दलों के साथ साथ कांग्रेस हाथ से हाथ और कदम से कदम मिला करके चलने को तैयार है। कांग्रेस को लगता है कि भैया चला जा सकता है और चलेंगे भी, क्योंकि अगर हम नहीं चलेंगे तो चीज़ों को स्पष्ट नहीं किया जाएगा। इसलिए राष्ट्रीय कांग्रेस ने आज इशारों इशारों में जो कुछ भी कहा वो चौंकाने वाला था। राष्ट्रीय कांग्रेस का यह कहना है कि हम लोग जो है हमेशा से समाजवाद का रहे हैं कोशिश करना, हम लोग समाज में जिए हैं, समाज में मरेंगे, लेकिन समाज के लोगों के लिए हमने हमेशा से विकास करने का काम किया है, समाज के लोगों के साथ कदम से कदम मिला करके चलने का प्रयास किया है। इसलिए समाज के लोग भी आज हमें अपने दिलों को दे करके, अपने प्यार को दे करके आगे बढ़ाते हैं। खैर, आपका क्या कहना है, अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके जरूर दीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। आज आ, बात, बात करें तो कांग्रेस ने साफ स्पष्ट कर दिया कि वो हमेशा आगे थी और आज भी आगे है और कल भी आगे रहेगी। यह बातों को स्पष्ट उन्होंने कर दिया है। खैर, आपका क्या कहना है, अपनी राय हमें कमेंट में।
चलिए। बड़ी खबर यह है कि आज एक बार फिर से जी हाँ यूपीए के सरकार में जो कुछ भी हुआ, लेकिन आज इस पर जो है सवाल उठ रहा है और सवाल यह है कि जेडीयू किसकी है? जेडीयू क्या उपेंद्र कुशवाहा की है? क्या लव कुश की पार्टी अब अलग होगी? क्या लव अलग और कुश अलग होंगे? दोनों लव और कुश के अलग होने के साथ ही आने वाले वक्त में क्या बड़ा संदेश दिया जाएगा देश के लोगों को और बिहार के लोगों को क्या बताने की कोशिश हो रही है? बहुत बड़ा सवाल है, लेकिन सवालों का जवाब अब देना है इन लोगों को। जब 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 बिहार के लोगों को ये कोशिश किया गया है कि एक एकजुटता में रखा जाए, तब तब कुछ लोगों ने जो है हमेशा से प्रयास किया है कि कैसे ठगा जाए। लेकिन बिहार के लोगों को आज उपेंद्र कुशवाहा ने बताया कि बिहार के लोग जो है ईमानदार रहे हैं और ईमानदारी से अपने कामों को सभी राज्यों में जाकर के भी करते हैं, इसलिए हम लोग बिहार को आगे बढ़ाएँगे और जेडीयू को बर्बाद होने से बचाएँगे, क्योंकि जेडीयू ने बिहार को बचाया तो है पर बिहार को बर्बाद भी अब यही लोग करने जा रहे हैं। बड़ी खबर सामने निकल करके आई है। जीतन राम मांझी आखिरकार नाराज क्यों चल रहे हैं? जीतन राम मांझी की नाराजगी आखिरकार क्यों है और जीतन राम मांझी की नाराजगी के साथ चीजों को स्पष्ट होने में क्यों समय लग रहा है? जीतन राम मांझी भले ही आज नाराज हो, पार्टी से नाराज हो, सिस्टम से नाराज हो, लोगों से नाराज हो, लेकिन आज बीजेपी से संतुष्ट कभी-कभी बताए जाते हैं। उनकी आ, कोशिश बीजेपी की तरफ से स्पष्ट हो जाती है। लेकिन दोस्तों आपके लिए एक बड़ा खबर देने जा रहे हैं। खबर यह है कि जीतन राम मांझी नीतीश कुमार से बड़े नाराज चल रहे हैं। माना जा रहा है कि बहुत जल्द वह पार्टी को छोड़ किसी अन्य पार्टी या महागठबंधन में शामिल हो सकते हैं। महागठबंधन में शामिल होना वह एवं कोशिश करना ये साफ तौर पे जेडीयू के लिए और महागठबंधन के लिए आ, किसी बुरे सपने से कम नहीं होगा, क्योंकि जीतन राम मांझी एक अच्छा चेहरा भी है, दलितों का वोट पाने के लिए उनका इस्तेमाल भी किया जाता है और पहले उन्हें मंत्रिमंडल के अंदर सीटें ना दिए जाने से आज लोग नाराज भी बताए जा रहे हैं। खैर आपका इस मामले पर क्या कहना है, अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके जरूर दीजिएगा। बढ़ते हैं एक और बड़ी और महत्वपूर्ण खबर की ओर। बड़ी खबर यह है कि आज एक बार फिर से दोस्तों गिरिराज सिंह ने कहा कि नीतीश कुमार क्या कह रहे हैं कि मैं पीएम बनना नहीं चाहता, पर पीएम बनने के लिए ख्वाहिशों को रखेंगे, पीएम बनने के लिए दिलचस्पी रखेंगे, चेष्टा रखेंगे और पीएम बनना नहीं चाहते। क्या मुख्यमंत्री जी आप क्या बोल रहे हैं, आपको खुद पता नहीं चल रहा है। अरे आपने पीएम बनने के लिए ही तो सब कुछ किया, दिल में पीएम, हाथ में सीएम और चले हैं पीएम का सपना ना देखने। अरे पीएम तो बनना ही है आपको, पीएम का सपना लेकर के चले, इसीलिए तो शायद आप महागठबंधन में जाकर के शामिल हो गए। बिहार के लोगों के साथ छल कपट और धोखाधड़ी किया गया। बिहार के लोगों के साथ आज आपने गलत किया, आपके साथ आने वाले वक्त में गलत होगा। जब बिहार के लोग आपके दामन को छोड़ करके, आपके चरित्र पर जिस तरीके से दाग लगा इसको छोड़ करके जब जाएँगे तो आपको इस पर अंदाजा चल ही जाएगा कि अब चीज़ों को कैसे स्पष्ट किया जाएगा। ऐसे में खैर आपका क्या कहना है, अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके जरूर दीजिएगा।
बड़ी खबर यह है कि आज एक बार फिर से ललन कुमार सिंह ने एक जनसभा को संबोधित करते हुए बड़ी बात कही। उन्होंने कहा कि हमेशा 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 मैं सांसद रहा, विधायक रहा, चाहे जो कुछ भी रहा, हमने हमेशा लोगों का काम किया। जब मैं 2015 में चुनाव हार गया था सांसद का, उस वक्त मैं केंद्र में सिंचाई मंत्री था और मैंने जा कर के लोगों का काम किया, लोगों की बातों को सुना, समझा और इस पर विकास किया। खैर, अगर आप इसके बारे में नहीं जानते तो ललन कुमार सिंह का ये कहना है कि आपको समझना चाहिए, हमेशा से हमने लोगों का भला चाहा, लोगों की आगे बढ़ाने के बारे में सोचा, लोगों को कैसे बेहतर बनाना इसके बारे में सोचा। ये ललन कुमार सिंह का कहना है। आपका क्या कहना है, अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिख कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम, प्यार से बोलिए भारत माता की जय।